So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan trader. So guys, आज हम बात करेंगे Vishwaraj Sugar एलटीडी के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो Vishwaraj Sugar एलटीडी में काफ़ी कुछ चल रहा है और हमने पहले भी काफ़ी कुछ बातें कर दी थी। इसके एथेनॉल प्लांट के बारे में हमने बात की थी और उसमें अगर देखा जाए तो 250 करोड़ का इसने इन्वेस्टमेंट किया है। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स एवरेज आए हैं और देखा जाए तो स्टॉक कितना गिर सकता है उसकी हम बात करेंगे और क्या यह शेयर अमीर बना सकता है। और गैस हाँ बिल्कुल अमीर बना सकता है। कुछ लेवल्स है जो यहाँ पर तगड़े हमें दिखाई दे रहे हैं, बट उन लेवल्स पे ये सपोर्ट लेना चाहिए। एफ एन ओ में बैन क्या हो सकता है गैस, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो आज ट्रेडिंग बंद थी विश्वराज शुगर में। और गाइस अगर देखें तो काफ़ी कुछ चल रहा है Vishwaraj Sugar एलटीडी में, तो देखना होगा कि आगे क्या हो सकता है, क्या हम इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्या अभी भी आप इसमें इन्वेस्ट करो। तो हाँ गाइस बिल्कुल छोटी क्वांटिटी में आप तो इन्वेस्ट कर सकते हो। Vishwaraj Sugar एलटीडी के बारे में काफ़ी कुछ बातें होगी। उससे पहले अगर आप तक आपने the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपने मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो telegram channel को भी ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको काफ़ी कुछ चीज़ें इंट्राडे के कॉल्स खासकर मिलने वाले हैं। तो चलते हैं विश्वराज शुगर के चार्ट पे। तो गाइस यहाँ पर अगर देखो, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आज Vishwaraj Sugar Industries एलटीडी की, एक पैनी स्टॉक है। और यहाँ पर अगर देखा जाए स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा है चौबीस रुपये जीरो पाँच पैसे। आज तो बिल्कुल ट्रेडिंग बंद थी, पर पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर देखें तो बिल्कुल एक गिरावट है, लगभग एक रुपये तक स्टॉक गिर गया है minus three point ninety nine percent के हिसाब से। और देखें तो काफ़ी बड़ी बड़ी न्यूज़ेस भी इसमें आ रही है। इन्होंने एथेनॉल का प्लांट स्टार्ट किया है और एथेनॉल के बारे में मैंने पहले भी आ, कई सारी बातचीत हम कर चुके हैं और काफ़ी ढाई सौ करोड़ के आसपास का इन्वेस्टमेंट किया है। तो बिल्कुल ये प्रॉफिट में ही है कंपनी, इसीलिए तो इतने बड़े इन्वेस्टमेंट कर रही है। अगर आप एक बिगिनर हो, इन्वेस्टर, अगर छोटे इन्वेस्टर हो, अभी अभी आया हो मार्केट में रिटेल इन्वेस्टर, तो आप ऐसे स्टॉक में रिस्क ले सकते हो। छोटी क्वांटिटी के साथ आप बड़ा रिस्क लेना, यहाँ पर छोटी क्वांटिटी के साथ एक छोटा रिस्क ले सकते हो, बट अगर बड़ी क्वांटिटी में बड़ा रिस्क लिया तो बिल्कुल आप फंस सकते हो। क्यों गाइस यहाँ पर अगर बात करें यहाँ पर Vishwaraj Sugar एलटीडी में तो क्या हो रहा है, तो यहाँ पर बिल्कुल अगर देखो तो एक राइजिंग वेज पैटर्न बन रहा है, हम इसे कहते हैं एक राइजिंग वेज पैटर्न। और गाइस यहाँ पर अगर देखो तो राइजिंग वेज पैटर्न को हम बेयरिश पैटर्न भी कहते हैं, बिल्कुल एक बेयरिश पैटर्न है। और गाइस यहाँ पर डिपेंड करता है ब्रेकआउट्स के ऊपर कि क्या ब्रेकआउट मिल रहा है, कैसे ब्रेकआउट मिल रहा है, उसके हिसाब से स्टॉक चलता है और पैटर्न यहाँ पर परफॉर्म करता है। और देखा जाए स्टॉक बिल्कुल वहीं पे परफॉर्म कर रहा है, यहाँ पर रेजिस्टेंस था, यहाँ पर सपोर्ट था, फिर रेजिस्टेंस लिया, फिर सपोर्ट लिया, फिर रेजिस्टेंस, फिर फाइनली ब्रेकडाउन दे दिया। तो ब्रेकडाउन देने के बाद स्टॉक एक पर्टिकुलर सपोर्ट लेवल लेने नीचे की ओर आया। कहाँ पर? इस पर्टिकुलर लेवल पे। यहाँ पर आप देखो तो इस लेवल पे सपोर्ट लेने आया।
और यहीं पर ये ट्रेड कर रहा है और काफ़ी बड़ा ह्यूज यहाँ पर डाउन ट्रेंड में आ गया था, बट यहाँ पर फिर से रिवर्स हो गया। इसकी शेडो आप देख सकते हो काफ़ी नीचे तक आ गई थी। वही मैं कहना चाहता हूँ गाइस कि इस पर्टिकुलर लेवल पे यहाँ से जब ये ऊपर गया था, फिर इसी लेवल पे सपोर्ट लेके ऊपर गया था और उसी लेवल पे ये सपोर्ट ले रहा है। तो यहाँ पर एक कुछ चीज़ें यहाँ पर है और मैं यहाँ पर आपको बोलूँ तो कितना स्टॉक गिर सकता है, तो तेईस रुपये तक गिरने की यहाँ पर संभावनाएं इसकी लग रही है कि तेईस रुपये तक स्टॉक तो नीचे आ सकता है मेरे हिसाब से, और पैटर्न्स भी वही बोल रहे हैं। और वही गाइस यहाँ पर अगर देखो तो बिल्कुल यहाँ पर इस पर्टिकुलर लेवल के अंदर ही ये ट्रेड कर रहा था, इसी लेवल के अंदर अंदर ये ट्रेड कर रहा था। तो यहाँ पर बिल्कुल ये स्टॉक यहाँ से बढ़ा, यहाँ पर सपोर्ट लिया, इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेके यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया और फाइनली यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि यहाँ से बढ़ जाए, बट मेरे हिसाब से आपको करना चाहिए वेट, इस लेवल तक वेट करो। यहाँ पर सपोर्ट लेके अगर रिवर्स जाता है तो बिल्कुल बाय कर सकते हो, बट अगर ये यहीं से नीचे की ओर आना स्टार्ट हो जाए तो बिल्कुल इसे क्रैश हम कह सकते हैं, बिल्कुल स्टॉक क्रैश हो सकता है। सो गाइस एक महीने में स्टॉक में क्या हुआ, तो एक महीने में आप देख सकते हो यहाँ पर ट्रेड करने वाला स्टॉक सीधा एक डाउन ट्रेंड में आया, फिर यही से सीधा ही नीचे आता स्टार्ट हो गया। गिरावट है चार रुपये पिचानवे पैसे तक की, गिरावट चार रुपये पिचानवे पैसे तक स्टॉक गिर गया है, minus seventeen point zero seven percent के हिसाब से बिल्कुल एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है। वही अगर देखा जाए छः महीने में तो आप देख सकते हो यहाँ पर से एक सिमिलर यहाँ पर चला, आप देख सकते हो कितना सिमिलरिटी यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर तीस रुपये के अंदर अंदर एक काफ़ी सिमिलर चला था, उसके बाद एक बड़ा हाई लगाया, बिल्कुल बड़ा हाई लगाया, क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल को अगर देखो गाइस, यहाँ पर मैं अगर लेवल्स यहाँ पर ड्रॉ करूँ तो यहाँ पर इस लेवल को इसने इस लेवल पे ब्रेक किया और बिल्कुल ऊपर गया और लगभग काफ़ी तगड़ा ऊपर गया था गाइस, और इस लेवल से ये डाउन ट्रेंड में फिर से आना स्टार्ट हो गया। प्रॉफिट बुकिंग तो आनी नहीं आनी है, बिल्कुल प्रॉफिट बुकिंग की थी और पाँच रुपये सतहत्तर पैसे तक स्टॉक गिरा है nineteen point thirty five percent के हिसाब से। और यहाँ पर देखो तो आज क्या हुआ था, तो बिल्कुल यहाँ पर अपसाइड डाउन समय देखने को मिला। ओपन हुआ था चौबीस रुपये दस पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था चौबीस रुपये अस्सी पैसे का और लो लगाया था तेईस रुपये नब्बे पैसे का। मार्केट कैप के हिसाब से बिल्कुल स्मॉल कैप की कैटेगरी में आता है। चार सौ इक्यावन पॉइंट इकसठ करोड़ का मार्केट कैप है स्टॉक का। पी रेशियो कितना है, अठारह पॉइंट अठारह का पी रेशियो है। डिविडेंड स्टॉक देता है zero point eighty three percent के आसपास। और गाइस वही अगर देखें स्टॉक में फिफ्टी टू वीक्स का हाई क्या कहता है, तो यहाँ पर पैंतालीस रुपये अस्सी पैसे का हाई है, बीस रुपये बीस पैसे का लो है। तो यहाँ पर जो बिल्कुल यहाँ पर पैंतालीस रुपये के प्राइस से हाई, बिल्कुल तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग आई थी जिसके कारण से गिर गया। न्यूज़ काफ़ी तगड़ी आ रही है यहाँ पर। कमट्टा सिक्योरिटीज़ ने यहाँ पर काफ़ी बड़ा टारगेट भी दिया है, लगभग फोर्टी थ्री रुपीज़ के आसपास का टारगेट दिया है विश्वराज शुगर में। और ढाई सौ करोड़ इन्होंने एथेनॉल प्लांट में लगाए हैं, इन्वेस्ट किए हैं, जो बिल्कुल कर्नाटका में है। कर्नाटका में है प्लांट एथेनॉल का।
और बिल्कुल यहाँ पर इन्वेस्ट किए हैं, न्यू एथेनॉल प्लांट उन्होंने यहाँ पर इन्वेस्ट किया है उन्होंने। और रेजिस्टेंस क्या कहते हैं, पच्चीस रुपये अठारह पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है। सेकंड रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर छब्बीस रुपये बत्तीस पैसे का और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल छब्बीस रुपये तिरपन पैसे का है, तिरानवे पैसे का है। सपोर्ट लेवल में तेईस रुपये तिरतालीस पैसे का first support level, second support level बाईस रुपये बयासी पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल इक्कीस रुपये अड़सठ पैसे का दिखाई दे देगा। वही अब बात कर ले यहाँ पर अगर प्राइस परफॉर्मेंस की, तो प्राइस परफॉर्मेंस क्या कहता है, तो बिल्कुल माइनस में है, minus three point ninety nine percent और वन वीक का प्राइस परफॉर्मेंस माइनस में दिखाई दे रहा है। वन मंथ का प्राइस परफॉर्मेंस अगर देखा जाएगा यहाँ पर minus twenty one point forty one percent है और थ्री मंथ्स का अगर देखा जाए thirty three point seventy three percent है। ईयर ऑन हाफ का कितना है, तो यहाँ पर ईयर ऑन हाफ का यहाँ पर देख सकते हो minus fourteen point forty one percent है और वन ईयर का minus eight point sixty nine percent आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर जो प्राइस परफॉर्मेंस है वो बिल्कुल यहाँ पर बिल्कुल भी प्लस में नहीं है, अपसाइड की ओर नहीं है, सीधा है डाउन साइड की ओर। सो एक नेगेटिव चीज़ है। बट यहाँ पर ट्रेड वैल्यू अगर देखा जाए तो दो करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू आज हमें देखने को मिला, बिल्कुल वॉल्यूम्स हाई है। और एस्टरडे की अगर बात करें थ्री करोड़ का ट्रेड वैल्यू, वन करोड़ का है कॉमन डिलीवरी। वन वीक के एवरेज में टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और फोर्टी नाइन लाख का है कॉमन डिलीवरी और वन मंथ के एवरेज में वन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और थर्टी वन लाख का है common delivery. So trade values और कॉमन डिलीवरीज अगर देखो तो बिल्कुल अच्छे दिखाई दे रहे हैं। और वही अगर बात करें गाइस कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं तो एटी फोर परसेंट जो लोग हैं बाय के लिए कह रहा है और फोर्टीन परसेंट जो लोग हैं सेल के लिए कह रहे हैं और टू परसेंट लोगों की ओर से कहा जा रहा है यहाँ पर होल्ड के लिए। तो गाइस होल्ड के लिए कहा जा रहा है, सेल के लिए कहा जा रहा है, कहा जा रहा है बाय के लिए, डिपेंड ऑन you guys आपको क्या करना है। और रेवेन्यू की अगर मैं बात कर लूँ तो रेवेन्यू यहाँ पर दो हज़ार इक्कीस में चार सौ छब्बीस करोड़, दो हज़ार बीस में है तीन सौ सत्तर करोड़। और नेट प्रॉफिट देखा जाए दो हज़ार बीस में बिल्कुल डाउन, दो हज़ार इक्कीस में है अप। तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देख लो तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या हम डिस्कस कर लेते हैं। Thirty two point eighty three percent की होल्डिंग है प्रमोटर्स की, F I S D I S है two point sixty six percent के साथ और यहाँ पर sixty three point fifty five percent की होल्डिंग है यहाँ पर पब्लिक की। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर हमने बात कर ली है Vishwaraj Sugar Ltd में। और वीडियो अगर पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.